हाई दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल ओरिजिनल फूड में मादुरी के साथ तो चलिए आज में बनाने जा रही हूँ लॉंग और लाइची की चाय लॉंग रिलाइची का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है और आप लोग जरूर बना के देखिएगा यह देखिए मैंने यह एक लास दूद ले लिया है और गहजला लिया है अब मैं इसमें चार चम्माद चीनी एक करूँगी 1 2 3 4 5 थोड़ी जादा चाहिए पड़ती है ना थोड़ा मीठा पीते हैं आप जैसा आप लोग चाहें बैसा कम जादा डाल सकते हैं तो मैंने पांच चम्माद चीनी नाल दी और यह देखिए एक और दो क्योंकि थोड़ी कड़क चाय पीते हैं तो इसलिए बढ़िया लॉंग और इलाइची की चाय बनाने जा रहे हैं यह देखिए अब यह इसे पांच से साथ मिट तक हम पकाएंगी ठीक है जब तक के लिए चली बाई बाई हेलो दोस्तों ये देख्ये ये मैं लौंग और इलायची ले रही हूं ये देख्ये एक लाइची नों ऐलायची आ वससे अधेरे की एक देख्यें हैं लाइचीत कि शॉठी सी ओकिले हो तो मैं कुछी में से लेती हूं यह देखिए दोस्तों पांच मिनट हो चुके हैं और यह देखिए कितना बढ़ीया कलर आ गया है चाय का चाय बढ़ीया रेडिड हो चुकी है अब यह देखिए यह जो मैंने एक लाइची और लॉंग दोनों यह पीस के रखे थे तो यह किती है इसमें बढ़ीया फ्लेवर आएगा इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है बहुत ही अच्छा टेस्ट यह मैंने नया चैनल बनाया है और इनल फूड जिसमें आपको सिर्फ और इनल मिलेगा कोई डुप्लिकेट नहीं कोई ड्रामा नहीं जो मैं बनाओंगी वह इसलिए मैंने इसका नाम बदल दिया है 50 QP से और इनल फूड बाय माधुरी तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिएगा ताकि आपको नई ने वीडियो मिलती रहें नई रेस्पी मिलती रहें और मैं आप लोगों को नया नया आइटम बताती रहूं ताकि आप लो जान लेते हैं चाय को यह देखिए जो चाय बनाई थी है देखिए कि बड़िया चाय बनी है और प्लॉंग लाइची डालने के बाद मैंने सिर्फ दो मिनिटे से पकाया है और इसके बाद यह देखिए देखिए कि बड़िया चाय बनी है प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिएगा और इस तरह कि अगर चाय आप भी पीना चाहते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक एंड कमेंड कीजिएगा जो फैला है इसको हम साफ कर देते हैं तो यह देखिए कितनी बड़िया चाय बनी है चलिए फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में ओके बाई बाई